अगर आपके यहाँ लौकी को खाना पसंद नहीं करते हैं तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा फ्रेश नाश्ते की रेसिपी। एकदम चटपटा और मज़ेदार नाश्ता है जो हर कोई खाना पसंद करेगा। तो आइए इसकी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने लौकी ली है, जिसे मैंने अच्छी तरीके से छील के धोकर रखा है। अब मुझे इस लौकी को कद्दूकस करना होता है, तो मैंने एक कद्दूकस से मदद से इसे कद्दूकस कर लिया है। महीन वाले कद्दूकस से ही सारे कद्दूकस कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को एंड तक देखिएगा। लौकी जो भी नहीं खाता है, बच्चे हो या बड़े, सभी इस नाश्ते को चाट चाट कर खा जाएंगे। लौकी कद्दूकस कर ली है तो इसमें मैं डाल देती हूँ एक बाउल सूजी। उसके साथ साथ इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा बेसन। ये एक बाउल ही मैंने बेसन डाल दिया है। सूजी और बेसन की क्वांटिटी मैंने सेम रखी है। साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा दही। दही से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। धनिया पत्ती डाल देती हूँ। और ये मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ली है, आप चाहे रेड रेड चिली फ्लेक्स भी इसके जगह डाल सकती हैं। बारीक कट की हुई हरी मिर्च डाल देती हूँ। कद्दूकस की हुई अदरक, मसाले में हल्दी पाउडर, जीरा, स्वाद अनुसार नमक और एक स्पून ऑयल डाल के इन सबको खूब अच्छी तरीके से मुझे मिक्स करना होता है। अच्छे से मिक्स करते हुए इसका मिश्रण जो है वो बनाकर तैयार करना होता है। तो यहाँ पर अभी हमने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं यूज़ किया है, क्योंकि लौकी में बहुत पानी होता है, लेकिन ये हमें बहुत ज़्यादा ही थिक बैटर लग रहा है, तो इसलिए, और हमारी सूजी जो है थोड़ा पानी को एब्जॉर्ब भी करती है, तो हम थोड़ा सा पानी डालते हैं और इतनी कंसिस्टेंसी का इस बैटर को बना के तैयार कर देते हैं। और इसे ढक कर अब पाँच दस मिनट के लिए साइड से सेट करके रख देते हैं। अब देखिए सेट होने के बाद ये देखिए इसकी थिकनेस, इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ। इतना कंसिस्टेंसी का हमें इसका बैटर रखना होता है, क्योंकि हमें थोड़ा थिक बैटर ही चाहिए होता है। अब ये हमने एक केक टिन या फिर आप ढोकला टिन, कोई भी टिन ले सकते हैं, उसे मैंने ऑयल से ग्रीस करके रखा है। इसमें मैंने लिया है एक पैकेट हरा वाला इनो, वो मैं इसमें पूरा पैकेट डाल देती हूँ। जब आप बेक करने रखने वाले हो तभी आपको इसमें डालना है। और इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप वन फोर टी स्पून बेकिंग सोडे का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्स होने के बाद इसे टिन में मैं डाल देती हूँ और अच्छे से सेट कर देती हूँ इसको, एक जैसा फूल सके इसलिए एक जैसा सेट कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में पहले से ही पानी को गर्म करने के लिए रखा हुआ था और ये बर्तन रख के इसे कवर कर देती हूँ और इसे हमें मीडियम हाई फ्लेम पे 12 से 15 मिनट के लिए स्टीम करना होता है।
स्टीम होने के बाद ये पंद्रह मिनट होने के बाद हम चेक कर लेते हैं, बिल्कुल भी इसमें चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल परफेक्टली हमारा ये बेक हो चुका है। ठंडा होने के बाद इसको हम बिल्कुल बाहर निकाल लेंगे। जब एकदम ठंडा हो जाए, आप आसानी से हाथ लगा सके, इसके कॉर्नर्स भी छूट जाए, तो हम इसे आसानी से बाहर निकाल सकते हैं और एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और कितने आराम से आप देख सकते हैं ये बाहर आ जाता है। अब आप इसे कट कर सकते हैं, चाहे तो आप कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। मैं चाहूँ तो इसको ऐसे ही ये बनकर तैयार है। अगर आप थोड़ा ऑयल खाना कम पसंद करते हैं तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये अच्छी तरीके से बेक हो चुका है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा फ्राई करना चाहते हैं, थोड़ा क्रिस्पी और बनाना चाहते हैं तो इसको हम फ्राई भी कर सकते हैं। हमने ये सारे पीसेस इसके कट कर लिए हैं और प्लेट से इसको बाहर हम निकाल लेते हैं। इस तरीके के हमारे पीसेस बनके तैयार हो गए हैं। अब हम क्या करते हैं, इनको फ्राई करने के लिए हमने एक पैन में ऑयल गरम कर लिया था, तो हम चार चार पीसेस करके इनको फ्राई कर लेते हैं, जितने पीसेस आपके एक बार में आ जाएं। इनको हमें चारों तरफ से एकदम क्रिस्पी होने तक सेकना होता है, तो हल्का हल्का पलट पलट के इसको हम चारों साइड से सेक लेंगे। इसको आप ब्रेकफास्ट में या फिर चाप को चाय के साथ खा सकते हैं। इसको सॉफ्ट चटनी के साथ सर्व कीजिए, गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। इसे बहुत कम तेल में ये हमारा डीप फ्राई होके तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए क्रिस्प और टेस्टी जो नाश्ता है वो बिल्कुल हमारा बनके तैयार हो चुका है, तो इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, रेसिपी अगर अभी तक आपने मेरी लाइक नहीं की है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप सभी के लिए लेकर आती रहती हूँ। तो इसको अभी हम देखिए यहाँ पे हमने ये चार पीसेस फ्राई कर लिया और अभी हमने चार पीसेस स्टीम छोड़ दिया। आप चाहें तो इसे ऐसे खा सकते हैं और आप चाहें तो सारे पीसेस स्टीम स्टीम के खा सकते हैं या फिर डीप फ्राई करके खा सकते हैं। और मैं आपको दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी कुरकुरा नाश्ता हमारा जो है वो बनकर तैयार हुआ है। और इसकी खास बात ये है कि ये बाहर से एकदम क्रिस्पी रहता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की रेसिपी, कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो अभी तक आपने वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक आप इसको एंजॉय करें। Bye bye.